लोग सबाच चुनाव 2024 को चंद महीने बचे हैं। यूपी में सियासी सरगर्मी तेज हो गई है। सभी दल अपनी ताकच जोकने में लग गए हैं वहीं बसपा की मुश्किलें अब बढ़ती नजर आ रही हैं। चुनाव से ठीक पहले मायवती का अपने सांत छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अपा से गडबंदन कर 10 सीटिय जीती थी। वहीं लोगसबा चुनाव के लिए इस बार एंडिय के मुकाबले इंडिया बनाया गया। वहीं सूत्रों का कहना ये है कि बस्पा के मौजुदा सांसत और लोगसबा चुनाव की तैयारियों में लगे नेताओं को ये उमीद थी कि उनकी पार्टी भी किसी ना किसी गडबंदन में शामिल होगी। लेकिन मायवती द्वारा बार बार ये कहा जाना कि वो अपने दम पर चुनाव लड़ेंगी। ये गेम चेंजर साबित हुआ। सांसद अफजाल अंसारी को सपा अपनी उमीद वार गोशित कर चुकी है। इसके अलावा कई और सांसद भी हैं जो दूसरे दलों के साथ नजर आ रहे हैं। जानपुर्स के श्याम सिंग यादव और लाल गंज के सांसद संगीत आजाद के बारे में तो चर्चाएं फैली हुई हैं। सारन की हाजी फरुल्ला रह्मान भी सांसद हैं लेकिन बस्पा नहीं। वो मजीद अली को लोकसवा प्रभारी भी वहीं घोशित किया हुआ है। और बिजनौर के सांसद मलूक नागर भी भाजपा के पिछले बजट की तारीफ करने के बाद अब चर्चाओं में हैं। शावस्ती के सांसद राम शिरो मडी वर्मा के बारे में भी चर्चाएं तेज हैं। तो अब ऐसे में देखना ये होगा कि बस पापने कितने सांसदों को रोक पाने में काम्याब होती है और कितने सांसद मायवती का सांस छोड़ते हुए नजर आते हैं।